Assalamu alaikum grade 4. How are you all? My name is Ridah Khalid and I welcome you back to another exciting lesson of English. Students, आज हम बात करने वाले हैं grammar के एक टॉपिक के बारे में। जी हाँ, आप सब जल्दी से अपनी step by step English grammar book को निकाल लें। आज हम पढ़ने जा रहे हैं एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि है लेसन नंबर 11। तो आइए आज के लेसन को स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि मैं आपको बता चुकी हूँ कि लेसन नंबर 11 जो लेसन आज हम पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है noun and verbs. Nouns and verbs यानी कि हमने आज दो चीजों के बारे में बात करनी है जो हम बहुत पहले से पढ़ते आए हैं। सबको याद है ना नाउन्स क्या होते हैं? बिल्कुल, आज हम बात करने वाले हैं वही नाउन्स और उनके साथ कौन-कौन सी verbs कैसे कैसे लगाई जाएंगी। ठीक है, दो मेजर टॉपिक्स के बारे में बच्चों आज हम बात करेंगे। जो पहली बात हम करेंगे वो होगी singular noun and singular verb, यानी एक नाउन और उसके साथ एक वर्ब जो यूज करते हैं यानी कि सिंगुलर वर्ब, वो भी मैं आपको बताऊंगी क्या होता है। और उसके बाद हम देखेंगे प्लूरल नाउन्स जो होती हैं, जैसे एक से ज्यादा चीजें होती हैं, सो प्लूरल नाउन्स के साथ प्लूरल verbs कौन से लगेंगे, यानी कि जब हम एक से ज्यादा चीजों की बात कर रहे हैं तो हम वर्ब के आगे एस लगाएंगे या नहीं लगाएंगे या क्या लगाया जाएगा। तो ये जो सारे सवालों के जवाब हैं आज आपको इस वीडियो लेक्चर में मिलने वाले हैं। ऑलराइट स्टूडेंट्स, अब हम क्या करते हैं, काम को करते हैं स्टार्ट। आपकी step by step English grammar book के अंदर लेसन नंबर 11 में बिल्कुल शुरू में ये बातें लिखी हुई हैं। ऑलराइट, यहां से मैं इसको पढ़ के आपको समझाऊंगी और आप क्या करेंगे, मेरे साथ इन बातों को सीखेंगे। ऑलराइट, तो चलिए आज के काम को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं ये दो बातें पढ़ देती हूँ। पहली बात जो है हमने आज सीखनी है, बल्कि रिवाइज करनी है, वो ये है, we already know that nouns can be singular और plural। हमें ये तो पता है कि नाउन्स सिंगुलर यानी एक भी हो सकते हैं और प्लूरल का मतलब एक से ज्यादा भी हो सकते हैं, ये तो हमें पहले ही पता है। तो हम क्या करते हैं, इसको कर देते हैं एक सर्कल में। तो हम क्या करते हैं, सिंगुलर के आगे लगा देते हैं वन, ताकि हमें पता चल जाए कि हम एक चीज की बात कर रहे हैं। और प्लूरल्स के ऊपर भी हम क्या करते हैं, एक बबल बना के लिख देते हैं 2 3 4 और बहुत सारे डॉट्स लगा देते हैं, जिसका मतलब है कि हम अनकाउंटेबल चीजों की बात भी कर सकते हैं, व्हिच मीन्स बहुत ज्यादा चीजें जो हम क्या है, एक से ज्यादा ही हैं। ऑलराइट, तो हम बात करते हैं सिंगुलर और प्लूरल नाउन्स की। ठीक हो गया। दूसरी बात, सिमिलरली Verbs can be singular और प्लूरल। देखें, इसी तरह हमें पता चल जाएगा कि singular noun के लिए सिंगुलर verbs होती हैं और plural noun के लिए प्लूरल verbs होती हैं। अब कैसे होती हैं उनको देखते हैं। सिंगुलर भी होती हैं verbs और प्लूरल भी होती हैं। अब देखो, एक बात मेरी गौर से सुनो, जब हम सिंगुलर वर्ब की बात कर रहे हैं ना, तब वहां पर आपने ये नहीं देखना कि एस लगाना है या नहीं लगाना, जैसे हम प्लूरल और सिंगुलर नाउन्स में करते हैं कि एक से ज्यादा चीजें हो गई तो एस लगा दिया या ई एस लगा दिया। लेकिन यहाँ हमने क्या ध्यान रखना है कि सिंगुलर verbs कौन सी हैं और किसके आगे एस लगना है, क्योंकि ये थोड़ा सा डिफरेंट है। ऑलराइट, अब ये बात आपने गौर से देखनी है। रूल, अब मैं रूल आपको यहाँ से समझाती हूँ। We must use a singular verb with a singular noun, यानी कि singular noun और सिंगुलर वर्ब एक साथ इस्तेमाल होंगे, and plural verb with plural noun, और प्लूरल वर्ब किसके साथ यूज होगी? प्लूरल नाउन्स के साथ। अब इस रूल को समझाने के लिए मैंने यहाँ दो एग्जांपल्स लिखी हैं, इसी से आ, आज का बाकी का लेसन मैं आपको समझाऊंगी। ऑलराइट, ओके जी, एग्जाम्पल नंबर वन है हमारे पास, डॉग्स ईट मीट। सबसे पहले तो मुझे बताएं डॉग्स हमारा क्या है? नाउन है, लेकिन कौन सी नाउन है? एस लगाए तो क्या समझ आ रही है? डॉग्स नाउन चीजें है ना, नाम है, एनिमल नेम है। अब बताएं एस लगाए तो इसका मतलब एक से ज्यादा है। वेरी गुड, सो हम यहाँ लिख लेते हैं कि नाउन हमारे पास क्या है? प्लूरल। ईट, जो ईट का वर्ड है, ईट, ईट किस तरह यूज होता है? अब वर्ब के साथ जब एस या ई एस नहीं लगाया जाता, उसका मतलब है ये किसके साथ यूज होगा? plural noun के साथ। ठीक है, यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कोई एस नहीं है यहाँ पे, तो ये जो वर्ब है ये किसके लिए यूज हो रही है? ये भी यूज हो रही है plural noun के लिए। जैसे हमने यहाँ पे बात की थी कि प्लूरल वर्ब के कहाँ यूज होगी? प्लूरल नाउन्स के साथ। ठीक है, अब दूसरे एग्जाम्पल को देख लेते हैं। Example two, dog eats meat. Dog क्या है? नाउन है। कौन सा नाउन? सिंगुलर और प्लूरल? एक डॉग है कि एक से ज्यादा डॉग्स हैं? एक डॉग है। वेरी गुड, तो हम यहाँ लिख लेते हैं कि नाउन हमारे पास है यहाँ पे सिंगुलर वाला। ईट्स, अब देखो एस लगा है यहाँ पे, पता चल रहा है ना कि सिंगुलर जब वर्ब बनाते हैं तो उसके आगे एस लगाना है। ठीक है, ईट्स ये क्या है हमारी वर्ब जो भी है सिंगुलर के लिए। All right, dog eats meat, यानी कि जब हमने singular noun की बात की तो हमने क्या किया, वर्ब के आगे एस लगा दिया ताकि हमें पता चल गया कि क्या हो गया, singular noun के लिए वर्ब भी सिंगुलर यूज होगी। आई होप बच्चों यहाँ तक की बात आपको समझ में आ गई होगी। अब आपने क्या करना है, जो इमेज आप देख रहे हैं टेबल जो बना हुआ नजर आ रहा है आपको, इस टेबल के अंदर बच्चा बताया गया है कि singular noun और verbs को कहां कहां कैसे कैसे यूज किया जाएगा, प्रेजेंट में कौन से यूज किए जाएंगे, पास्ट में कौन से यूज किए जाएंगे। ऑलराइट, जैसा कि आई के साथ कौन सी हेल्पिंग वर्ब यूज होगी, आई वॉज या आई वर, ठीक है, singular, I is a singular तो सिंगुलर के साथ वॉज यूज होगा। इसी तरह दे, यानी आप ज्यादा लोगों की बात कर रहे हैं, plural noun हो गया, सो दे वर और they was, exactly they were, यानी कि जब हम ज्यादा यानी प्लूरल की बात करेंगे तो वर लगेगा। अब इस टेबल को आपने अच्छी तरह से स्टडी करना है क्योंकि इस टेबल के अंदर दी गई जितनी भी इंफॉर्मेशन है ना बच्चों, ये सारी हम यूज करेंगे आज की प्रैक्टिस एक्सरसाइजेज में। तो जल्दी से क्या करना है, आपने वीडियो को करना है पॉज, इस टेबल को करना है थॉरली स्टडी, एक एक बात को आपने वर्टिकली देखना है, ठीक है। आई प्रेजेंट में कौन सा यूज होगा, पास्ट में कौन सा यूज होगा, किस किस तरह सिंगुलर और प्लूरल के साथ कैसे यूज होगा, इस तरह आपने सारी लाइंस को स्टडी करना है और उसके बाद आपने आ जाना है Miss ridah के पास वापस इस वीडियो लेक्चर में। तो स्टूडेंट्स, अब मजीद हम इस पार्ट को समझने के लिए एक छोटी सी एक्सरसाइज को सॉल्व करते हैं। सो, अब टेबल तो आपने पढ़ लिया, टेबल करने के बाद अब ये वाली एक्सरसाइज करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगी। कैसे, आइए देखते हैं। चलो जी, let us understand, choose the correct verbs to complete the given sentences. अब यहाँ जो फोर सेंटेंसेस यहाँ पर लिखे हैं बच्चों, हर सेंटेंस के अंदर दो verbs लिखी हैं, हेल्पिंग verbs, ठीक है। अभी हम सिर्फ हेल्पिंग verbs की बात कर रहे हैं, ठीक है। पहले हमने वर्ब के साथ एस लगाया था, राइट। अब हमने क्या सीखना है कि हमने हेल्पिंग वर्ब कैसे यूज करनी है। ये टेबल भी हेल्पिंग वर्ब के बारे में था, ठीक है ना। चलो, दी हॉर्सेस, सबसे पहले तो मुझे बच्चे ये बताएंगे कि दी हॉर्सेस जो है, is it singular, is it plural? Singular है या प्लूरल है? एक हॉर्स की बात हो रही है या ज्यादा हॉर्सेस की? एग्जैक्टली, दिस इज प्लूरल। ज्यादा की बात हो रही है तो मैं पी एन लिख देती हूँ, plural noun. अच्छा, प्लूरल के साथ हमने क्या देखा था कि इज यूज होगा कि आर यूज होगा। Exactly, are is the answer here. ये लो जी, इसको हम कर देते हैं circle. The horses are tired. Alright, number 2, I dash going to my friend's house. अब आई मैंने आपको बताया था सिंगुलर है, तो सिंगुलर के साथ क्या यूज होगा? आई एम और I are. I am, very good. So हम लिख देते हैं यहाँ पे एस एन। एस एन हमें क्या बता रहा है? singular noun, ठीक है। तो क्या यूज होगा? आई एम। सो एम को हम कर लेते हैं सर्कल। इज इट इजी? ये तो हमने पहले किया हुआ है, सो इट्स वेरी इजी। अच्छा जी, number 3, my mother. My mother is a singular noun, इसको हम क्या कर लेते हैं? एस एन लिख लेते हैं। My mother dash going to bake a cake for my birthday. My mother is going to bake a cake for my birthday.
The tables dash dirty. Tables जो है ये क्या है जी? पी एन plural noun, यानी एक से ज्यादा टेबल्स हैं। Are exactly very nice, are dirty. देखें कितना इजी था, हम सबको सॉल्व करना आ गया। तो यहाँ तक की अंडरस्टैंडिंग की एक्सरसाइज तो हमें ये बता रही है कि मुझे और मेरे बच्चों को जल्दी से ये नाउन और verbs की जो गेम है सारी ये बिल्कुल समझ आ चुकी है। आज हम बात बच्चों क्या करने वाले हैं प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस के बारे में। ऑलराइट, सो प्रैक्टिस एक्सरसाइज ए और बी यहाँ मैंने बोर्ड पे लिख दी है। ऑलराइट, हम बारी-बारी इसको स्टार्ट करते हैं। ये एक्सरसाइज बिल्कुल इस प्रैक्टिस एक्सरसाइज की तरह है। ऑलराइट, हम जब इसको सॉल्व करेंगे हमारे पास अगेन दो verbs दी हुई हैं, हमने उसमें से इस दफा हेल्पिंग वर्ब नहीं चूज करना, हमने करेक्ट वर्ब चूज करनी है। ये तो हेल्पिंग verbs थे ना, इज, एम, आर। अब हमने वर्ब चूज करनी है। रिमेंबर जब हमने बात की थी डॉग ईट मीट और डॉग्स ईट मीट, ठीक है, इसी तरह इन दो एक्सरसाइजेस को लेते हुए हमने क्या करना है, वर्ब के आगे जब एस लगाया था और कहाँ एस रिमूव करना है, ये एक्सरसाइज बिल्कुल वैसी है। ऑलराइट, चलें जिसको स्टार्ट करते हैं। दी आइसक्रीम मेल्ट और मेल्ट्स वेरी फास्ट। अब आइसक्रीम क्या है, सिंगुलर। अब मैं अब की दफा एस एन नहीं लिखूंगी क्योंकि हमें प्रैक्टिस हो गई है, अब हम डायरेक्ट इसको सॉल्व करेंगे। The ice cream singular, melt और melts, very good, melts very fast, singular है तो एस लगा दिया। द वुमेन हैव और has gone to the market to sell the wares. Women E है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना। एम ए एन है तो सिंगुलर, एम ई एन है तो प्लूरल, यानी एक से ज्यादा औरतें। The women have gone to the market to sell the wares. जब एक से ज्यादा की बात हो रही है, टेबल में से देखें, हैव लगेगा यहाँ पे। ऑलराइट, नंबर 3, Uncle Sam always dash bring brings chocolates for us. Uncle Sam 1 है या 1 से ज्यादा है? Exactly, it's 1. Uncle Sam is 1, so he brings. जब सिंगुलर होता है तो हम उसके साथ वर्ब के साथ एस लगा देते हैं। ही वॉक और walks down to school every day. He singular, तो हम क्या लगाएंगे? He walks down to school every day. अब देखें सारी verbs हमने क्या कर दी, हमने सर्कल कर दी। इससे हमें क्या पता चला? इससे हमें ये पता चला कि हमने किस तरह नाउन्स सिंगुलर होंगे या प्लूरल होंगे, उनके साथ हमने verbs के आगे कहाँ एस लगाना है और कहाँ एस नहीं लगाना। तो बच्चों यहाँ तक की एक्सरसाइज तो हमें समझ आ गई, वेल डन। अब सॉल्व करते हैं एक और एक्सरसाइज। ऑल राइट Grade 4, अब करने वाले हैं हम एक्सरसाइज नंबर बी, यानी कि हमारी प्रैक्टिस एक्सरसाइज बी। तो देखते हैं ये किस बारे में है। Copy these sentences in your notebook after correcting the underlined verb. अब यहाँ पे 4 सेंटेंसेस के अंदर आप देख रहे हैं रेड से मैंने अंडरलाइन किया है हेल्पिंग verbs को। क्या करना है हमने? हमने इन हेल्पिंग verbs को चेंज करना है। कैसे चेंज करना है? हम देखेंगे कि नाउन सिंगुलर है या प्लूरल है, नाउन वन है या वन से ज्यादा। सबसे पहले उसको देखेंगे। अगर वो सिंगुलर है तो क्या करेंगे? सिंगुलर वाला वर्ब लगा देंगे। अगर प्लूरल है तो प्लूरल वाला वर्ब लगा देंगे। और उसको करेक्ट करने के बाद हमने इन सेंटेंसेस के नीचे इन ही सेंटेंसेस को दोबारा लिखना है। कैसे दोबारा लिखना है? सही यानी करेक्ट वर्ब के साथ। ठीक है, तो आओ इस काम को सॉल्व करते हैं। When is your parent coming back? सबसे पहले तो मैं बता दूं कि ये पेरेंट्स है। Okay, when is your parents coming back, यानी तुम्हारे पेरेंट्स कब वापस आ रहे हैं। So when is your parents, देखें नाउन क्या है हमारे पास, सिंगुलर है या प्लूरल है? डेफिनेटली प्लूरल है, क्योंकि हमारे पेरेंट्स कौन होते हैं? दो होते हैं ना, मामा and Baba, so it's more than one. तो हम क्या करते हैं, हम लिखेंगे इसकी जगह आ जाएगा आर। सेंटेंस को लिखते हैं when are your parents coming back. ठीक है, अब आगे लगा देंगे question mark as it is. All right, the herd of animals are crossing the river. अब देखें यहाँ पे आपने कलेक्टिव नाउन देखे है, ये एक नई चीज है। देखें दी हर्ड ऑफ एनिमल्स यानी कि बहुत सारे एनिमल्स हैं, लेकिन उसको सेंटेंस में किस तरह बताया गया है? द हर्ड यानी एक बहुत बड़ा झुंड। किसका झुंड? कलेक्टिव नाउन है ना, बहुत सारे एनिमल्स एक झुंड में है, तो हम इसको सिंगुलर कंसिडर करेंगे। याद रखना है कलेक्टिव नाउन की जब बात हम करते हैं, जब कलेक्टिव नाउन की बात हो रही है तो हम उसको सिंगुलर कंसिडर करते हैं। ठीक है, याद रखनी है ये बात। The herd of animals is crossing the river. Let's write it. The herd of animals यानी जानवरों का एक झुंड is crossing the river यानी वो क्या कर रहा है, दरिया को पार कर रहे हैं। Next, the cricketers was practicing in the field till late evening. Cricketers, more than one or one? More than one. Very good. So the cricketers were, the cricketers were, was किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Were practicing in the fields or field till late evening. Alright, ये सेंटेंस हो गया यहाँ complete. Alright, number 4, our neighbours has gone to abroad for 2 months. Our neighbours, आपके जो नेबर्स हैं वो एक हैं कि एक से ज्यादा हैं? क्या लिखा है यहाँ? एस है साथ। नेबर्स मीन यानी जो आपके साथ वाला घर है उसमें एक तो नहीं कोई शख्स रहता, ज्यादा लोग रहते हैं। तो हम कलेक्टिव नाउन की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, क्या बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं plural noun की। ऑलराइट, plural noun है, एक से ज्यादा लोग हैं तो हम क्या करेंगे? हैज किसमें चेंज हो जाएगा? टेबल से देख के बताएं। एग्जैक्टली हैव में। So we will write it here, our neighbours जो कि है plural, have gone to abroad for 2 months. So grade 4, यहां तक हमारी हो गई प्रैक्टिस एक्सरसाइज बी भी बिल्कुल कंप्लीट। अब आपने क्या करना है, आप इस पेज को टर्न करेंगे तो आपको नेक्स्ट पेज पे एक एक्सटेंडेड एक्सरसाइज मिलेगी। वो एक्सटेंडेड एक्सरसाइज भी इसी तरह की एक एक्सरसाइज है जो आज हमने सॉल्व की है। आप इन ब्लैंक्स में फिल करेंगे यही हेल्पिंग वर्ब और verbs. कैसे? ये काम आप खुद करेंगे, ये है आपका होमवर्क। एक्सटेंडेड एक्सरसाइज आप इस लेक्चर को देखने के बाद बहुत इजीली सॉल्व कर सकेंगे। आई होप स्टूडेंट्स आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा और आपने मिलके Miss ridah के साथ सीखा नाउन और verbs को कैसे यूज किया जाता है सिंगुलर और प्लूरल के साथ। Thank you so much for watching today's lesson. Do complete your extended exercise. अल्लाह हाफिज।